Welcome crypto traders, एक नए शानदार Video में आप लोगों का स्वागत है। फाइनली जैसे आप उठे होंगे तो आपने एक बड़ी खबर देखी होगी और ये है कि यार क्रिप्टो मार्केट अचानक से 4.26% इंक्रीज़ हो गया और 1.09 ट्रिलियन यूएस डॉलर के आसपास मार्केट पहुंच गया। अगर यहाँ पर देखेंगे तो पेप कॉइन जैसी Cryptocurrency से लेकर bitcoin से लेकर सभी Cryptocurrency लगभग 5% के आसपास इंक्रीज़ हो गई। इसके पीछे क्या रीज़न है इसके ऊपर बात करेंगे। साथ ही यार यहाँ पर bitcoin के ऊपर बात करेंगे और यार Cryptocurrency एक्सचेंज जो indian cryptocurrency exchange है उनके ऊपर एक बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आई है। अगर आपका भी investment crypto indian crypto exchange के माध्यम से है तो यार थोड़ा सा सोचने वाली बात आ चुकी है, क्योंकि अ, समय रहता अगर नहीं संभले तो यार कोई मतलब नहीं है कि पूरा पैसा कहीं ना कहीं कुछ भी हो सकता है हमारे साथ। तो बने रहना यार, सब कंप्लीट न्यूज पर कवर करेंगे, साथ ही shiba inu के बारे में और dogecoin के ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो क्रिप्टो मार्केट को आप देखेंगे तो क्रिप्टो मार्केट 5% इंक्रीज़ हो गया है। bitcoin देखो अचानक से 27,400 के लगभग यहाँ पर पहुँच गई है, हालांकि और भी ऊपर पहुँच गई थी 9,000 यानी कि 28,000 को टच करते करते नीचे उतरी है कॉइन। और ये क्यों हुआ है, आखिर कारण क्या है, bitcoin की प्राइस अचानक से क्यों बढ़ी और क्रिप्टो मार्केट क्यों बढ़ा, तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन्होंने बताया है कि यार bitcoin के बीच में बढ़ने के कई रीज़, bitcoin के बढ़ने और पूरा क्रिप्टो मार्केट बढ़ने के पीछे कई रीज़न ये बता रहे हैं, जहाँ पर एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो इनकी तरफ से कहा जा रहा है कि यार United States Court of Appeals circuit जज द्वारा गेस्टेल bitcoin ट्रस्ट जो GBTC के मामले में पक्ष रखने के बाद से कीमत 2 सप्ताह के उच्चतम स्तर यानी कि अट्ठाईस हज़ार डॉलर से अधिक पर पहुंच गई थी। तो एक तो रीज़न ये है कि यार गेस्टेल bitcoin ट्रस्ट के मामले में पक्ष रखने के बाद कीमत बढ़ी है। अब ये GBTC है यार, वहाँ का कुछ फंडा अपने को तो पता भी नहीं है और कोई कोई ज़रूरत भी नहीं है जानने से, क्योंकि मार्केट धीरे से वापस डाउन हो जाएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि bitcoin में रैली आ गई है और अच्छे प्राइस एकदम पहुंच गई है तो इन्वेस्ट करूँ, तो ये त्वरित है, थोड़े समय के लिए है, वापस मार्केट नीचे ही जाना है। यहाँ पर एक बात समझ लीजिए। दूसरी यहाँ पर एक और कारण है इसके पीछे बढ़ने के, वो है यार bitcoin में तेज़ी संस्थागत रुचि के कारण। यानी कि अगर बात करें SEC को अपील अदालत में ले जाने का निर्णय था, और जो ईटीएफ को मंजूरी नहीं देना, ऐसे बहुत सारे कारण थे जिस कारण से लोग वेट कर रहे थे कि कुछ हो, नहीं हुआ और इस कारण से भी लोगों ने फिर इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो ये भी एक बड़ा कारण बताया जा रहा है और साथ ही कम विनिमय btc आपूर्ति का भी एक बड़ा कारण है, जिससे कि 28 अगस्त को bitcoin की कीमत में बढ़ोतरी हो गई, क्योंकि यहाँ पर आपूर्ति की कमी आ गई थी और इस कारण से आपूर्ति कमी होने से मांग डिमांड तो बढ़ी और उस कारण से भी प्राइस बढ़ने के पीछे यहाँ पर रीज़न बताया जा रहा है। तो ऐसे कई रीज़न हैं जिसके ऊपर आपको यहाँ पर प्राइस बढ़ी हुई दिख रही है। यहाँ पर अगर आप इंटरनेट पर भी सर्च करोगे तो बहुत सारी न्यूज़ अलग-अलग रीज़न बता रही है, हालांकि कोई ठोस रीज़न नहीं है। कुछ ब्लू व्हेल का भी रोल मान रहे हैं कि ब्लू व्हेल के कारण भी ऐसा हुआ है, बट बहुत सारे रीज़न है। ऐसे रीज़न में ऐसे समय पे इन्वेस्टमेंट करना उचित नहीं होता है मेरे हिसाब से, मैं तो यही मानता हूँ। अच्छा, आगे हम बात कर लेते हैं shiba inu के बारे में। उससे पहले यार क्रिप्टो एक्सचेंज के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, indian crypto exchange आज के समय में एक प्रासंगिक बने हुए हैं। क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए, मुझे खुद यार डमाडोल करे हुए हैं। मैं खुद धीरे धीरे करके दूसरी जगह शिफ्ट हो रहा हूँ। एक मैं एक क्रिप्टो एक्सचेंज जो indian crypto exchange है उसी में इन्वेस्ट किया हुआ था, लेकिन अब मैं उसको चेंज कर रहा हूँ, अपना पूरा पोर्टफोलियो ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। मैं नाम तो यहाँ पर नहीं खुलासा कर सकता, थोड़ी गलत रहता है, बट मैं शिफ्टिंग कर रहा हूँ। तो आप यार अपना देख सकते हैं, मेरी तो यही राय है। इसके पीछे रीज़न भी बहुत सारे हैं। कारण क्या है कि crypto market, Indian crypto market जो 2021 के आसपास, 20 के आसपास जो प्रदर्शन कर रहे थे वो अब वैसा नहीं है। और सबसे बड़ा इम्पैक्ट हमारी गवर्नमेंट ने करा है रेगुलेशन ना लाकर। और बहुत सारे यार हमारी वित्त मंत्री जी ने भी बहुत सारे स्टेटमेंट दिए थे, मोदी जी ने स्टेटमेंट दिए थे। उस कारण से जो इंडियन क्रिप्टो का जो ट्रेडर है उनकी संख्या भी काफ़ी कम हो गई है और सब लोगों ने यार इंटरेस्ट हटा दिया है काफ़ी हद तक। आपको भी देखने को मिला होगा कि इंडियन कितना ज़्यादा, 10 करोड़ से भी ज़्यादा ट्रेडर थे इंडिया में, अब वो आधे भी नहीं बचे हैं। और इसी कारण से जितने भी Cryptocurrency एक्सचेंज थे इंडियन, जिसमें बहुत सारे बड़े-बड़े प्लेयर्स थे, उन सबका यार डमाडोल हो गया। कई बार तो यहाँ तक खबर आई कि ये लोग शिफ्टिंग कर रहे हैं इंडिया से, क्योंकि यहाँ पर रेगुलेशन नहीं होने से बहुत प्रॉब्लम आ रही थी इनको, तो ये शिफ्टिंग कर रहे हैं दुबई वगैरह जै-, जैसे देशों में जाने की। हालांकि ऐसा तो नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर बहुत सारी बंदिशें ज़रूर लगी है। और ये भी यार देखिए कमी का और नुकसान का वो उठा रहे हैं जोखिम, और इस कारण से इनका कभी भी कुछ भी हो सकता है। और आर, अपन तो यार रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए मैं तो शिफ्टिंग हो रहा हूँ। हालांकि इतनी जल्दबाजी मत करिए, धीरे-धीरे आप कर सकते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से सोच सकते हैं क्या करना चाहिए। तो ये एक है कि अगर Cryptocurrency में इन्वेस्ट कर ही रहे हैं तो सेफली करें यार, अन्यथा ऐसा रिस्क के साथ इन्वेस्ट करने से कोई मतलब का नहीं है, ठीक है।
दूसरे हम बात कर लेते हैं shiba inu वगैरह जैसे कॉइन के ऊपर, डोज कॉइन के ऊपर कि यार अचानक से प्राइस बढ़ गई तो ऐसे में क्या करना चाहिए। अगर डोज कॉइन की देखें तो चार परसेंट प्राइस बढ़ गई, लेकिन मेरा तो यही सजेस्ट है कि कोई चक्कर में मत पड़िए, ये सब त्वरित है। मैंने आपको बोला है कि फर्स्ट सितंबर के फर्स्ट वीक में ही आपको प्रॉफिट मिलेगा। यहाँ पर आपको सब ये फंसाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आप लोग इन्वेस्ट करो और ये लोग यार प्रॉफिट यहाँ पर बुक करके चले जाएं, ठीक है, प्राइस गिरा दे। तो ऐसे चक्करों में ना पड़े, कोई मतलब नहीं है। और हाँ यार, आपको सभी को रक्षाबंधन के शुभकामनाएं सबसे पहले तो मैं भूल गया था देना, है ना, भाई बहन के पवित्र त्यौहार रक्षाबंधन के आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो ये है यार। और shiba inu के बारे में कोई अगर अपडेट की मैं बात करूँ तो कोई ख़ास मोमेंट देखने को नहीं मिला है। ऐसे मार्केट में जब मार्केट पूरा पाँच परसेंट बढ़ा, उस बीच क्रिप्टो अगर इसकी बात करें तो दो परसेंट के आसपास, डेढ़ परसेंट के आसपास ही रह गया था shiba inu. तो कोई ख़ास मूवमेंट इसमें देखने को नहीं मिला है। भले ही शिबेरियम पर एक लाख नए वॉलेट क्रिएट हुए हैं, लेकिन उसका इम्पैक्ट यहाँ पर प्राइस पर बिल्कुल भी नहीं है। सब वेट कर रहे हैं, होल्डिंग करके रखे हैं कि क्या होगा आगे क्या नहीं होगा, उसी के इंतज़ार कर रहे हैं। और मेरे हिसाब से वही ठीक भी है। शिबा में नया इन्वेस्टमेंट करना उचित नहीं है। पुरानी होल्डिंग है उसको रख लो भले, कोई दिक्कत नहीं है। वॉल्यूम यहाँ पर सैंतीस परसेंट बढ़ा है, लेकिन उसका इम्पैक्ट प्राइस पर आपको देखने को नहीं मिला है। मार्केट भी बहुत कम यहाँ पर हुआ है, पैसा तो आया है उस हिसाब से, लेकिन गया भी होगा और इस कारण से यहाँ पर कुछ खास मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। तो यही यार, वेट करिए, जैसा भी होगा लेटेस्ट अपडेट आपको बताते रहेंगे। चैनल को सपोर्ट कर लीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। नमस्कार, गुड बाय।